हेलो फ्रेंड, आस्तीन डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई नौ इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने एक साइड से साढ़े सात इंच ली है। अब हमें इसमें डिजाइन बनाने के लिए ऐसे बकरम की cutting करके इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। डिजाइन की लंबाई आठ इंच है और इसकी चौड़ाई तीन इंच है। साइड में हमारा जो बकरम है इसकी चौड़ाई एक इंच है। एक एक इंच की चौड़ाई नापते हुए ऐसे कट कर लेंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को किनारे की साइड से फोल्ड करते हुए हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े पे लगाना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का कपड़ा। डिज़ाइन को हम ऊपर की साइड में यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे आपको लगाना है डिज़ाइन को। अब हमें इसके ऊपर सिलाई चलाना है। तो सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है। जिस शेप में हमारे डिज़ाइन का cutting हुआ है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। डिजाइन के चारों तरफ में सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिजाइन के अंदर की साइड की हमें एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करनी है, तो बीच में से ऐसे सीधी कट करेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेनी है, लेकिन सिलाई के बगल में सिलाई पे नहीं कट करना है। अब हम डिजाइन के कोने की साइड में हम ऐसे छोटा सा कट कर देंगे, जिससे हमारा बकरम आसानी से फोल्ड हो जाएगा। अब हम कपड़े को उल्टा करेंगे और बकरम को ऐसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। जिस शेप में हमने cutting की है बिल्कुल उसी शेप में हमें अच्छे से फोल्ड करके सीधा कर लेना है। इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। अब हमें नीचे की साइड से ऐसे कपड़े को फोल्ड करना है। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों चार इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है। अब हमें इसमें डोरी लगाना है। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि कैसे इस डोरी को आप तैयार कर सकते हैं। आप मार्केट वाला रेडीमेड डोरी भी लगा सकते हैं इस डिज़ाइन में। यहाँ पर ऐसे ही हमें ढेर सारी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। अब हम एक लंबा सा कागज़ लेंगे। कागज़ पे हमें इस डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाना है। एक के बगल में एक सारे डिज़ाइन को हम ऐसे लगाते जाएंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। एक साइड में हमें पांच डिजाइन लगानी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और सेम स्टेप को फॉलो करते हुए कागज़ के दूसरे साइड में भी हम डिज़ाइन को लगा लेंगे। तो पहले वाले डिज़ाइन के ठीक सामने ही हमें दूसरे साइड में भी डिज़ाइन को ऐसे लगाकर इसके किनारे की साइड में सिलाई चला देनी है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें आस्तीन के कपड़े में इस डिज़ाइन को लगाना है। तो आस्तीन के कपड़े को हम डिज़ाइन के ऊपर ऐसे लगाएंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो यहाँ से हमें सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें ऊपर की साइड में यहाँ पर सिलाई चला लेनी है। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय कपड़े को ऐसे आपको बराबर करते रहना है, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। अब हम यहाँ से नीचे की साइड में सिलाई चला लेंगे। चारों तरफ में डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब जो हमारे डिज़ाइन में डोरी है उसे अच्छे से हम ऐसे बांध लेंगे। अगर आपको डोरी बनानी नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि ऐसी डोरी आप कैसे बना सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम डिज़ाइन के पीछे की साइड को कागज़ को निकाल देंगे। ये देखिए, ऐसे आपको सारे कागज़ को निकाल देना है।
डिज़ाइन बनने के बाद आपके डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.